हेलो फ्रेंड्स, तो दिन है आज फ्राइडे का और मैं लेकर आ गई हूँ फिर से एक और ब्लॉग। तो आज मैं थोड़ा सा ग्रॉसरी देख रही थी रही थी सामान डब्बों में डाल रही थी, तो वहाँ मुझे ये साबूदाना थोड़ा सा मिला पॉलीथिन में, जो मैंने नवरात्राओं में मंगाया था, तो थोड़ा सा ये बच गया था। तो आज मैं बना रही थी घर से जो बाजरा मैं लेकर आई थी, तो उसकी मैं Rabdi बना रही थी आज। तो फिर मैंने सोचा साथ में मैं साबूदाने की खिचड़ी भी बना लेती हूँ। तो इधर मैंने साबूदाना भिगो दिया है, अभी शाम को बनाऊंगी, दिन का मतलब अभी चार बज रहे हैं, तो दो घंटे साबूदाना भीग लेगा, उसके बाद बनाऊंगी। और इधर मैं बाजरा ये थोड़ा सा साफ़ कर ले रही हूँ। यहाँ मेरे पास बस ये चलनी है जिससे मैं साफ़ कर ले रही हूँ जितना हो जाएगा, बाकी फिर मैं खुद से ही उसमें जो राई वगैरह कंकड़ वगैरह पड़े रहते हैं सरसों के दाने, तो वो मैं परात में इसमें डाल के और फिर उसको साफ़ करूँगी। घर पे तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं साफ़ करने की, क्या फटकारने वाला पता नहीं क्या क्या होता है उससे साफ़ करते हैं, पर यहाँ मेरे पास कुछ भी अवेलेबल नहीं है तो मैं ऐसे ही कर ले रही हूँ। वैसे भी ज़्यादा साफ़ नहीं करना है, बस अभी जितना बनाऊँगी उतना एक बाउल उतना ही साफ़ मैं कर लूँगी। तो फ्रेंड्स आज मैं आपको बताऊंगी, मैं घर गई थी अब क्या शॉपिंग करके लाई थी, lac के चूड़े वगैरह जो मैं बोल रही थी लाने के लिए, तो वो मैं लेके आई थी। वो मैं आज उनको सेट करके रखूँगी। आज मैं बताऊँगी आपको मैं किस तरह के lac के चूड़े मिलते हैं हमारे उधर। तो ब्लॉग को आप पूरा देखिएगा प्लीज़ और ब्लॉग को स्किप मत कीजिएगा। I hope आपको ब्लॉग पसंद आएगा। और यहाँ पहले मैं कर देती हूँ Rabdi की तैयारी, मतलब बाजरा जो है पीस के रख देती हूँ और Rabdi बनने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो अभी बीच में मैं गारवी को ट्यूशन छोड़ने जाऊँगी, उसके बाद आके तब मैं गैस पे Rabdi चढ़ाऊँगी। तो मैं ये सब है ना बाजरा जो होता है उसको दरदरा मिक्सी में ही पीस लेते हैं और फिर उसको थोड़ा सा मैं छान ले रही हूँ, आटे वाली छलनी में छानूंगी मैं इसको, क्योंकि है ना थोड़ा जब भी दर पीसते हैं हम दरदरा पीसते हैं, लेकिन थोड़ा नीचे का तो एकदम महीन आटे जैसा पीस जाता है, तो वो मैं आटा अलग निकाल दूँगी, रोटियाँ बनाने के काम आ जाएगा, और जो मोटा मोटा है वो ऊपर रह जाएगा। यही मैं Rabdi में डालूँगी, थोड़ा जो दरदरा मोटा पिसा हुआ है उसको मैं Rabdi में डालूँगी। तो यहाँ मैं इसको छान ले रही हूँ, आटा अलग कर दे रही हूँ और जो Rabdi वाला दलिया है उसको मैं अलग कर ले रही हूँ। अच्छा, मेरे पास एक कमेंट आया था कि आपकी payment, YouTube payment आना स्टार्ट हो गई है क्या? तो बता दूं कि अभी कोई youtube payment मेरी नहीं आई है और इतना आसान नहीं है, पर आप लोगों का साथ रहा तो जल्दी ही आ जाएगी। तो अभी इतना सब कुछ, अभी अभी मेरा इसी महीने ये वाला चैनल तो मेरा मोनेटाइज हुआ है Vlogging वाला, तो उसमें तो थोड़ा टाइम तो लगता ही है।
तो अभी कोई मेरी youtube payment आना स्टार्ट नहीं हुई है इस वाले चैनल पर तो, लेकिन बहुत सारी प्रोसेसिंग होती है, बहुत कुछ होता है, ऐसे ही youtube payment नहीं आती है। मेरे जितना मैं यूट्यूब पे काम कर रही हूँ उस हिसाब से मैं बता रही हूँ, तो बहुत मेहनत करनी होती है इसमें भी। तो यहाँ पर दलिया बन गया है और मैं इधर ये लस्सी बना ले रही हूँ। दही में ही बनती है Rabdi लस्सी बना के, तो मैं इधर ब्लाइंडर से लस्सी बना ले रही हूँ दही की। और इसके बाद बस अब मैंने लस्सी को चढ़ा दिया है। गारवी को मैं छोड़ कर आ गई हूँ ट्यूशन। और इधर ये मैंने लस्सी में पानी डाल के, बहुत ज़्यादा खट्टा दही नहीं लेते हैं तो लस्सी में मैंने पानी डाल दिया है और इसको पहले गर्म होने देंगे अच्छे से। और एक तरफ मैंने दही जमाने के लिए दूध रखा हुआ है गैस पर और एक तरफ मैंने अपनी चाय चढ़ा रखी है। तो यहाँ देखिए ये लस्सी थोड़ा गर्म हो गई थी और इसको मैं इसलिए लगातार चला रही हूँ क्योंकि फट जाती है, तो इस वजह से वो लगातार चलाना। और उसमें मैंने जो दलिया लिया था एक कटोरी, वो मैंने डाल दिया है। अब इसको जब तक बॉयल्ड आती रहेगी, बॉयल्ड नहीं आएगी ना, तब तक मैं इसको लगातार चलाऊँगी क्योंकि इसका फटने का चांस ज़्यादा रहता है इस तरह। तो जब बॉयल्ड आ जाएगी उसके बाद मैं इसे छोड़ दूँगी और ये धीरे धीरे सिम गैस पर पकती रहेगी। और मैं इसको कम से कम एक घंटे, पौन घंटे, एक घंटे आराम से मैं इसको पकाती हूँ। जितना अच्छे पकाते हैं टेस्ट अच्छा आता है। तो इसको मैं धीरे धीरे पकने दूँगी। तो यहाँ मेरी चाय वगैरह, चाय बन रही है, बॉयल हो रही है और वो उसमें है ना बॉयल आ गया था कि दली उसमें Rabdi में, तो ना मैंने उसे छोड़ दिया है। यहाँ मैं घर से जो ये साड़ियाँ आई थी ये भाभी ने दी थी नीचे मुझे, उनको जो मैंने बताया था अभी बेबी हुआ था तो वहाँ से मुझे कुछ ये साड़ियाँ वगैरह दी थी। एक पहले दी थी ब्राउन कलर की जो वो मैंने पहले दिखा दी थी, उसे मैं रेडी करवा के ले आई थी वहाँ से। और ये जब मैं आई थी तब दी थी मुझे भाभी ने पसंद करवा के। तो ये साड़ी मैं अब यहाँ के खोल के देख रही थी, तो मैंने कहा चलो ये कुछ पूजा वगैरह करते हैं तो उसका कलर ऐसा ठीक है तो पूजा वगैरह में काम आ जाएगी। तो इसका ब्लाउज़ वगैरह तो मैं यहाँ पर नहीं सिलवाऊंगी क्योंकि गोल्डन बॉर्डर है, तो गोल्डन कलर का ब्लाउज़ ही मैं रेडीमेड वाला ले लूँगी इसके साथ, और मेरे पास रखा भी है, और नहीं तो मैं इसका मैचिंग का गोल्डन का मैं एक ब्लाउज़ ले लूँगी। तो ब्लाउज़ मैं इसका रेडी करवाऊँगी। तो वही मैं ये निकाल रही थी कि इसका फॉल वॉल ला के मैं घर पर ही लगा लूँगी जब मुझे टाइम लगेगा। तो इसका जो फॉल है वो ले आऊँगी, फॉल तो यहाँ मिल जाता है। और ये मैं जब मैं मायके गई थी तो वहाँ से मैं बेडशीट लेके आई थी। तो ये बेडशीट है, मतलब यहाँ ये है ना आठ इंची का गद्दा है और है ना बड़ा बेड है, फुल साइज वाला बेड है ये। तो ना इस पर बेडशीट आती नहीं है, छोटी वाली जो मेरे पास बेडशीट है ना वो आती नहीं है, बस ये एक दो बेडशीट हैं तो वही आती हैं। तो मैं अब इस बार घर गई थी तो ये मेरे आ, मतलब आ, मामा के बेटे की दुकान है वहाँ बेडशीट वगैरह की, तो मैं वहाँ पर ये मुझे फुल साइज वाली बेडशीट मिल गई थी, वहाँ से मैं दो बेडशीट लाई थी। तो मैं वही चेक करके देख रही थी कि ये वाली बेडशीट आ जाएंगी कि नहीं बेड पे, तो ये आ रही हैं बेड पे आराम से। तो मैं ज़्यादा लेके नहीं आई थी, वैसे मेरा मन था और लाने का, लेकिन मेरे पास वेट बहुत हो गया था और मैंने वेट वहीं पे किया था बैग वगैरह का, तो सामान ज़्यादा हो गया था, इसलिए मैं नहीं लेके आई थी क्योंकि बेडशीट में भी वज़न तो हो ही जाता है।
बड़ी साइज़ की बेडशीट है तो तो अभी दो ले आई हूँ, दो तीन पड़ी हैं तो काम चल जाएगा। नेक्स्ट टाइम जब जाऊँगी तो फिर मैं और लेके आ जाऊँगी। तो ये दोनों बेडशीट एक ही साइज़ की मैं लेके आई थी तो ये आराम से बेड पर जाएँगी। और छोटी बेडशीट तो मेरे पास काफ़ी सारी हैं जो गारवी वाले रूम में गद्दा लगा हुआ है। पहले मेरे पास बेड वही था, वही गद्दा था तो उसके साथ की बेडशीट काफ़ी हैं तो उसके लिए तो काफ़ी बेडशीट है। इस, ये वाला गद्दा और बेड अभी लिया है यहाँ पर तो ना इस वाले बेड की नहीं थी और छोटी साइज़ की बेडशीट यहाँ आती नहीं है। तो ठीक है, अभी हो गई हैं, तीन चार पाँच तो हो गई हैं और वैसे भी कोई इतना यहाँ आता नहीं है। तो देखिए, यहाँ पर मैं चूड़े लेके आई थी, ये लाख के कुछ चूड़े मैं लेके आई थी और बहुत जल्दी में ख़रीद के लाई थी। लास्ट वाले दिन ही मैं भैया के साथ जाके ये सब लेके आई थी। तो मैं सारे मतलब ज़्यादातर ऑलमोस्ट मैं बहुत सारे कलर्स के चूड़े ले आई तो उनके साथ साइड में लगाने वाली जो बंगड़ी बोलते हैं, बंगड़ी टाइप के भी मैं लेके आई हूँ और कलर्स की चूड़ियाँ प्लेन और सब प्लेन चूड़ियाँ दो तीन कलर की और दो तीन कलर का अलग अलग कलर का चूड़ा ले आई। तो मिक्स करके साड़ियों के मैचिंग का पहन सकते हैं। और इकट्ठा करके तो मैं नहीं ले सकती हूँ क्योंकि फिर पता नहीं होता है ना कौन सी साड़ी हम कब ख़रीदें और कब, वो तो जब हम साड़ी ख़रीदें तभी हम उसका चूड़ा ले सकते हैं, वरना ऐसे तो क्या पता चलता है कि कौन से कलर का लें। फिर भी मैं थोड़ा सा अलग अलग कलर के ले आई हूँ कि कुछ कभी तो मैच कर जाए, कोई साड़ी पे मैच कर कर के पहन लो। तो उस हिसाब से मैं थोड़ा सा ले आई हूँ साइड में लगाने वाले कड़े वगैरह दो तीन तरह के तो वो सब मैं ले आई हूँ। तो देखिए लाख के चूड़े बहुत <laughs> महँगे पड़ते हैं, क्योंकि कांच की चूड़ियाँ तो फिर भी सस्ती पड़ जाती हैं, लेकिन हम लोग नहीं पहनते हैं। लाख के चूड़े बहुत महँगे पड़ते हैं, एक सेट बनाने में ही काफ़ी काफ़ी सारे पैसे लग, काफ़ी सारे पैसों का एक सेट बनता है, काफ़ी महँगा पड़ता है लाख का चूड़ा। और अभी लाख महँगी भी हो गई। तो चूड़े देखिए इस तरह से मैं बंगड़ी वगैरह लेके आई थी और प्लेन चूड़ियाँ लगाई, तो इस इस तरह से मैं चूड़े बना सकती हूँ अलग अलग कलर के। तो फ्रेंड्स ऐसे तो चूड़े बहुत हैं, लेकिन वही है कि दो जगह का हो गया है, घर पे काफ़ी सारे रखे हुए हैं और यहाँ पर भी हैं, लेकिन वही है कि घर के मैं यहाँ लेके नहीं आती हूँ, क्योंकि जब वहाँ जाती हूँ वहाँ पर कुछ पहनती हूँ, कुछ फंक्शन हो जाता है, कुछ भी छोटा मोटा प्रोग्राम पड़ जाता है, तो फिर सारी चीज़ें यहाँ से ले जाना है ना पॉसिबल नहीं है। हर चीज़ चूड़े वगैरह सब रख के ले जाओ, क्योंकि इतना सामान हो जाता है ना तीनों जन का कि सब चीज़ ले जाना वो नहीं है। तो मैंने वहाँ पर भी बहुत सारे रखे हुए हैं, यहाँ से जाती हूँ तो मैं लेके नहीं जाती हूँ, वहाँ के मैं वहीं पर पहन लेती हूँ।
और है ना साड़ियाँ वगैरह भी मैंने वहाँ पर रखी हुई हैं ज़्यादातर, तो कम कम ही मैं लेके जाती हूँ क्योंकि सामान वैसे ही बहुत हो जाता है यहाँ से जाते हैं। वहाँ मुझे इतना टेंशन नहीं है क्योंकि है ना वहाँ मेरा और मेरी देवरानी का नाप है ना सेम है, तो मुझे टेंशन नहीं है, मैं उसका यूज कर लेती हूँ वहाँ। और हम लोगों का वैसे ऐसा है भी नहीं, हम एक दूसरे का किसी का भी कोई भी पहन लेते हैं, साड़ियों का भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं मम्मी का या देवरानी का आपस में हम एक दूसरे की पहन लेते हैं, तो कोई इशू ही नहीं है। वहाँ मैं कुछ भी नहीं ले जाऊँ ना तो मेरा काम चल ही जाता है। तो मैं यहाँ से जाती हूँ ना तो सारी चीज़ें कम लेके जाती हूँ क्योंकि मेरे पास वैसे ही बहुत सामान हो जाता है, इनके कपड़े और गारवी का सामान और छोटे मोटे चीज़ें, क्योंकि गांव में है एक तो घर, तो ना हर चीज़ वहाँ मिलती नहीं है, तो सारी चीज़ें जो गारवी की है वो मुझे यहीं से सेट करके ले आनी पड़ती हैं। तो इस वजह से मेरे पास सामान है ना बहुत हो जाता है। तो देखिए अभी मैं आ गई हूँ और गारवी किचन में गारवी को भी ले आई थी मैं जाके, तो मैंने चाय वगैरह पी ली थी और ये मैं उसके लिए सूप बना रही हूँ। उसको सूप पीना था, सूप उसको बहुत पसंद है। मार्केट वाला ज़्यादा पीती है, घर पे मैं टमाटो वाला बनाती हूँ तो पी लेती है, लेकिन वेजिटेबल्स वाला वो नहीं पीती है घर का। और ये मैं कॉर्न वाला सूप लेके आई थी उसको, स्वीट कॉर्न वाला डीमार्ट से लेके आए थे पाँच छः पैकेट, तो वो रखे हुए हैं, तो मैं उसी के लिए बना रही हूँ। ये उसको काफ़ी पसंद है, अच्छे से पी लेती है। और आजकल अब मैं गारवी को ना ज़्यादातर कोशिश करती हूँ कि वो खुद से ही खाए, क्योंकि है ना अब स्कूल जाने लगी है तो दिक्कत होती है, फिर वहाँ पर चीज़ें फैलाती है तो सीखेगी कब। अगर हम उसको मैं उसको छोड़ूंगी नहीं खाने के लिए तो खुद से ही खिलाती रहूँगी तो वो फिर सीखेगी नहीं। तो मैं घर पर ज़्यादातर कोशिश करती हूँ कि वो खुद से ही खाए, थोड़े कपड़े ख़राब करेगी, नीचे फैलाएगी, कोई नहीं मैं साफ़ कर दूँगी, लेकिन उसे अब आना भी चाहिए क्योंकि काफ़ी बड़ी हो गई है, स्कूल जाने लगी है, तो ये सब चीज़ें सिखानी भी पड़ेंगी उसे। तो ज़्यादातर ऑलमोस्ट टाइम यही होता है कि मैं उसको खुद से ही खाने के लिए देती हूँ। और इधर फिर मैं कर ले रही हूँ अभी ये साबूदाने की खिचड़ी की तैयारी। Rabdi बन गई है और है ना साबूदाने की खिचड़ी में आज तो मैं प्याज टमाटर मटर वगैरह सब डाल के बनाऊंगी, क्योंकि नवरात्राओं में तो मैं ये सब कुछ नहीं डालती हूँ, लेकिन आज मैं सारे मसाले डाल के और ये खिचड़ी बनाऊंगी एकदम से बढ़िया अच्छे से। तो यहाँ पर ये आ गए हैं, पूजा वगैरह कर रहे थे, आके ये हाथ मुँह धो के पूजा करते हैं और मैं यहाँ पर खिचड़ी के लिए प्याज टमाटर वगैरह काट ले रही हूँ साथ में। तो इधर दूध मैंने चढ़ा दिया है Rabdi के लिए खाने के लिए। रात को Rabdi हम ये दूध से अच्छी लगती है, और जैसे गर्मियों में तो खैर बाजरे की Rabdi कम बनाते हैं, लेकिन अगर सुबह खाओ तो लस्सी के साथ अच्छी लगती है। सुबह ठंडी हो जाएगी, फ्रिज में अभी शाम को रख देंगे तो ये एकदम से जम जाएगी, फिर उसको लस्सी के साथ खाओ तो अच्छा लगता है। लेकिन मुझे नहीं पसंद, मैं लस्सी के साथ नहीं खाती हूँ। मैं अगर सुबह भी खाती हूँ तो दूध के साथ ही खाती हूँ, पर मेरे हस्बैंड है ना सुबह उसको लस्सी के साथ खाते हैं। और जो घाट वाली Rabdi होती है गर्मियों में बनती है, वो ठंड करती है, तो घाट वाली Rabdi को ना लस्सी के साथ ही अच्छी लगती है, वो सुबह खाते हैं तो गर्मियों में वो बहुत फ़ायदेमंद होती है, बहुत ठंड करती है।
तो यहाँ पर तो मैं नहीं बनाती हूँ घाट की Rabdi, क्योंकि यहाँ तो वैसे ही ठंडा मौसम है तो बाजरे की सही है यहाँ पर। और यहाँ मैं बनाती नहीं हूँ, अभी घर से लेके आई हूँ तो मैं बना रही हूँ, कहीं ये सब चीज़ें यहाँ कहाँ मिलती हैं, ये हमारे उधर ही मिलती हैं। तो देखिए इधर मैं खिचड़ी की तैयारी कर रही हूँ और मैंने इसमें बस कड़ी पत्ता, राई और ये थोड़ा सा अदरक डाल के और इधर मैं प्याज भून ली हूँ, मूँगफली मैं भून ली हूँ ऊपर से डालने के लिए। और इसमें अभी मैं बस प्याज थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने तक और इसमें डाल दूँगी अभी साथ में ही मैं टमाटर और सब्ज़ी और कुछ नहीं थी, गाजर वगैरह नहीं थी। नहीं आज मैं सोच रही थी पूरा सब्ज़ी डाल के बनाएंगे मज़ा आएगा, लेकिन गाजर वगैरह नहीं थी। और इसमें मैंने डाल दिया मसाला, तीखा मैं नहीं डालूँगी क्योंकि एक तो साबूदाने की खिचड़ी में काली मिर्च का तीखापन या हरी मिर्च डालो तो ही सही लगता है, लाल मिर्च ज़्यादा बोलने लग जाता है उसमें, तो मैं नहीं डालती हूँ। और ये इधर मैं सफल मटर लेके आई थी डी मार्ट से, तो वो मैं डाल ले रही हूँ क्योंकि पनीर मट, मटर पनीर खाने का मन हो रहा था, गार भी बोल रही थी कई दिन से, तो मटर अभी आने लगी है, मैंने कल ही मार्केट में देखी थी, पहले नहीं देखी थी, तो काफ़ी महंगी आ रही हैं अभी, ग्रीन मटर बहुत ज़्यादा महंगी आ रही हैं। तो अभी ये हम सफल मटर लेके आए थे, तो मैंने कहा चलो मैं खिचड़ी में डाल देती हूँ थोड़ा सा, और कोई भी गोभी वगैरह की सब्ज़ी बनाओ तो अच्छी लगती है। तो इधर देखिए एकदम खिली खिली सी खिचड़ी बनी है, एकदम घी में बनाते हैं ना तो इतना दाना खिलता नहीं है, लेकिन आज ऑयल में बनाई है मैंने तो एकदम एक एक दाना अलग अलग हो गया है। और मटर वगैरह डाल के ना इतनी अच्छी लग रही है और खाने में भी काफ़ी टेस्टी लगी थी, बहुत अच्छी लगी थी। मैंने इसमें मिर्ची नहीं डाली तो गारवी ने ना बहुत अच्छे से खिचड़ी उसको बहुत पसंद आई थी और उसने खा ली। और सही बताऊँ ना तो कम पड़ गई थी क्योंकि थोड़ा सा ही साबूदाना था, वो मुझे नहीं पता था, मतलब सारी सब्जियाँ डाल के आज बनाई ना तो ज़्यादा अच्छी बनी थी इस तरह से। तो अब मैं नेक्स्ट टाइम और लेके आऊँगी साबूदाना, तब उसके लिए और बना दूँगी। तो यहाँ देखिए मैं अब खिचड़ी बन गई है, खाना लगभग रेडी हो गया है। बस मैंने आज खिचड़ी और Rabdi बनाई है, दूध गर्म होने को रख दिया है, ये बस अभी खाएंगे। मैं पहले बर्तन कर ले रही हूँ क्योंकि बर्तन काफ़ी सारे हो गए थे, लंच बॉक्स वगैरह। और कल ये अपना लंच बॉक्स है ना ऑफिस में भूल आए थे, तो आज दो दो लंच बॉक्स हो गए। आज मैंने दूसरा घर से रखा था, डब्बों में डाल के दिया था खाना, और गारवी का हो गया था तो काफ़ी सारे बर्तन हो गए, फिर बास्केट में आते नहीं और फिर ज़्यादा बर्तन हो जाते हैं ना तो थोड़ा सा बाद में आलस भी आता है खाना खाने के बाद साफ़ करने में। तो एक बार अभी चाय वगैरह के सबके बर्तन मैं क्लीन कर ले रही हूँ। सारे आज है ना डब्बे ही डब्बे ज़्यादा हैं क्योंकि सारे टिफ़िन वगैरह, टिफ़िन के काफ़ी सारे हैं ना डब्बे हो जाते हैं, बॉक्स वगैरह। तो अभी मैं ये कर ले रही हूँ पहले क्लीन, उसके बाद हम खाएंगे खाना।
बर्तन हो गए हैं क्लीन, काउंटर टॉप भी कर दिया है साफ़। और इधर ये ऑयल ख़त्म हो गया था कंटेनर में, तो ये मैंने साफ़ कर दिया था कल ही। तो आज इसको सुखाया था मैंने दिन में और ये सूख गया है। और दूसरा वाला ऑयल भी ख़त्म हो गया था तो वो कंटेनर मैंने अभी साफ़ किया है, लेकिन वो सूख जाएगा तब उसमें कल भरूँगी। तो अभी इसमें ऑयल डाल के मैं रख दे रही हूँ। इस वाले कंटेनर में एक ये फ़ायदा है कि इसका जो ये मुँह है ना, मतलब ये ढक्कन जो खुल जाता है वो चौड़े चौड़े उसका है, खोल है, तो इसमें हाथ दे के अंदर से ना अच्छे से डिटर्जेंट से इसको अच्छे से क्लीन कर सकते हैं स्क्रब से। तो वै, वैसा जो ऊपर छोटा उसका होता है बोतल का, तो उसमें हाथ अंदर जाता नहीं है, फिर वो ब्रश से साफ़ करना होता है, लेकिन ये अच्छे से क्लीन हो जाता है। तो ये खाली हो गए थे तो मैंने कहा चलो मैं एक बार क्लीन करके तब इनमें ऑयल डाल दूँगी। तो इसमें मैंने भर दिया है और उसमें मैं कल भरूँगी दूसरे वाले में, वो सूख जाएगा तब उसके बाद। तो यहाँ पर मैं खाना लगा रही हूँ अभी सबके लिए। इधर ये Rabdi में डाल रही हूँ और गारवी को तो देखती हूँ खिलाऊँगी उसे, अच्छी लगेगी तो, क्योंकि मैंने बहुत टाइम बाद बनाई है। पहले बहुत पहले बनाती थी जब हरियाणा में थी तब तो वो खा लेती थी, छोटी थी, लेकिन अभी उसके बहुत नखरे भी हैं और पहले वो टेस्ट करेगी, उसको पसंद आएगा तो खाएगी। तो यहाँ मैं पहले खाना लगा ले रही हूँ और हम लोग अभी बस खाएंगे तीनों लोग साथ में खाना। और थोड़ा सा मैं अभी है ना खाना खाने के बाद सब्ज़ी लेने जाऊंगी। सब्ज़ी नहीं है सुबह के लिए, सुबह दिक्कत होती है, शाम को तो कुछ भी बन जाता है, घर में दाल वगैरह रखी रहती हैं, कुछ भी बना लो शाम को। और सुबह की थोड़ी सी दिक्कत होती है, कई बार ऐसा होता है कि लेट हो जाती हूँ ना, तो घर की सब्जियाँ बनाने में रहता है कि टाइम लगता है, जैसे कि राजमा छोले या फिर है ना कढ़ी गट्टा कुछ भी बनाओ तो है ना उनमें टाइम लगता है। अगर अगर लेट हो जाती हूँ तो, नहीं तो घर की सब्ज़ी रखी हो तो ये है कि चलो अभी लेट हो रही हूँ तो फटाफट बना दो। तो घर पर एक भी सब्ज़ी नहीं थी तो वो लेने जाऊँगी अभी मैं शाम को सब्ज़ी। और यहीं पर इसी के साथ मैं वीडियो का कर देती हूँ एंड। तो वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर करना और जो चैनल पर नए हैं वो सब सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए मैं मिलती हूँ आपसे एक और नई वीडियो के साथ। तो bye bye, take care, good night.